आज हम myprotein को रिव्यू करने वाले हैं, तो उससे पहले मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि और भी यूज़फुल रिव्यूज़ आगे आने वाले हैं। अब स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ myprotein का टेस्ट टेस्ट और रिव्यू, और ये मुझे पड़ा है five thousand three hundred and forty three rupees का। strawberry cream flavour मैंने मंगवाया है, तो अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये रहा हमारा प्रोटीन, strawberry cream flavour है इसका, मैं दिखाती हूँ आपको। Impact whey isolate है myprotein का, और मैंने बन-, मंगवाया है 2.5 केजी का ये पैक। डिस्काउंट अभी उस पर काफ़ी चल रहा है। लिमिटेड फ्लेवर्स हैं, ज़्यादातर चॉकलेट फ्लेवर्स हैं, मैंगो फ्लेवर भी था, वनीला भी था। रीसीलेबल पाउच है ये, और इसको यूज़ करके आप सील कर सकते हैं, ख़राब नहीं होगा आपका प्रोटीन। और इसके मैं आपको दिखा देती हूँ पर सर्विंग में कितनी प्रोटीन परसेंटेज है। तो एक सर्विंग इसकी 25 ग्राम की है, स्कूप इसके अंदर ही होता है, और टोटल इस पैक में आपको 100 सर्विंग्स मिलेंगी। 25 ग्राम सर्विंग में से 22 ग्राम आपका प्रोटीन है, 1.5 ग्राम कार्ब्स हैं, जिसमें से 0.6 ग्राम शुगर है और बहुत ही कम फैट्स। इसका एम आर पी है eight thousand seven hundred and one rupees Indian currency के अकॉर्डिंग। और मैंने जिस प्राइस में मंगवाया वो आपने देख ही लिया है। 13 मंथ्स की इसकी शेल्फ़ लाइफ होती है, तो ये 2021 तक, 6 मंथ तक इसकी एक्सपायरी है। तो देख सकते हैं इसमें आप एक्सपायरी डेट, मैन्युफैक्चरिंग की भी डेट देख सकते हैं आप। और ब्रांड से सीधा आता है ये, तो इसमें मिक्सिंग का कोई वो नहीं है। आप इसको स्कैन कर सकते हैं यहाँ से कि ऑथेंटिक है या नहीं है। इसका हम टेस्ट टेस्ट भी करेंगे अभी। मैंने इसके रिव्यूज़ देखे हैं, इसकी लैब रिपोर्ट्स देखी हैं, तो वो काफ़ी अच्छी है, तो मैंने इसको परचेज़ किया क्योंकि लैब रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जितना ये कंपनी क्लेम करती है उससे अराउंड 2 या 3% ही इसमें कम है प्रोटीन, अदरवाइज़ पूरा है। बाकी जो पॉपुलर ब्रांड्स हैं उनमें भी इतना नहीं है। तो अब स्टार्ट करते हैं टे-, टेस्ट टेस्ट और देखते हैं mixability कैसी है। मैंने शेकर ले लिया है, एक ग्लास ले लिया है ताकि मैं आपको इसमें पोर करके दिखा सकूं। और एक स्कूप हमें अराउंड 200 टू 250 एम एल वाटर में मिक्स करना है। ज़्यादा भी कर सकते हैं आप, बेस्ट टेस्ट के लिए इतना आपको पानी लेना ही लेना है, इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, 300 एम एल अराउंड। तो मैंने डाल लिया स्कूप। इसको अच्छे से कर लेंगे हम शेक ताकि मिक्स हो जाए और कोई भी लम्प्स ना रहे। तो mixability चेक करते हैं पहले।
और जहाँ तक मैंने सुना है तो इसका फ्लेवर स्ट्रॉबेरी मिल्कशेक जैसा बताया गया था। बाकी देखते हैं कि कैसा निकलता है। मैं इसको अच्छे से शेक कर रही हूँ और शेकर में ही आपको शेक करना है। आपके पास शेकर नहीं है, आप मिक्सर में कर सकते हैं, बट शेकर इजी रहता है कि इजीली पोर किया और डाल लिया। आप पोर करके देखते हैं, मिक्स हो गया है अच्छे से और बिल्कुल मिल्क शेक जैसा इसका कलर आया है। देखने में भी वैसा ही लग रहा है। मुझे कोई लम्ब्स नहीं दिख रहे हैं, कोई पार्टिकल्स नहीं दिख रहे हैं। अब इसका टेस्ट टेस्ट करते हैं हम। तो बिल्कुल ही मिल्क शेक लग रहा है, बबल गम जैसा थोड़ा फ्लेवर है। अगर आपने बबल गम खाई है तो बबल गम फ्लेवर इसमें मुझे फील हो रहा है, स्ट्रॉबेरी बबल गम फ्लेवर, और काफ़ी अच्छा टेस्ट है। लग नहीं रहा है कि प्रोटीन है, बहुत टेस्टी है। प्लस मिल्क में भी अगर आप लेते हैं इसको तो फिर तो बिल्कुल ही ये मिल्क शेक लगेगा। और मुझे तो ये फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगा। मुझे चॉकलेट फ्लेवर पसंद नहीं आते हैं प्रोटीन में। मेरी तरफ से ये फ्लेवर पास है, बहुत टेस्टी है, ज़रूर इसे ट्राई कीजिए और अपना प्रोटीन अभी ऑर्डर कीजिए। और मैं अपना एक रेफ़र कोड नीचे लिंक कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर उस लिंक को क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो टू हंड्रेड रुपीज़ का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और सभी फ्लेवर्स में प्रोटीन परसेंटेज डिफरेंट है, तो डिस्क्रिप्शन प्रोडक्ट की आप ज़रूर देख लीजिएगा ऑर्डर करने से पहले। फ्लेवर्स के अकॉर्डिंग पर सर्विंग जो प्रोटीन का पार्ट है वो डिफरेंट होता है। तो अनफ्लेवर्ड में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद स्ट्रॉबेरी, वनीला इनमें है, तो देख के आप उसको परचेज़ कीजिएगा। चॉकलेट फ्लेवर्स में ट्वेंटी ग्राम प्रोटीन हमें मिल रहा है ट्वेंटी फाइव ग्राम की सर्विंग में, तो I don't think कि चॉकलेट फ्लेवर आइसोलेट में लेने का बेनिफिट है क्योंकि ये कॉस्टली पड़ता है। तो बेटर है चॉकलेट फ्लेवर अगर आपको लेना है तो आप Whey protein जो सिंपल है उसमें ले लीजिए, वो आपको सस्ता पड़ेगा। बाकी लिंक क्लिक करके रजिस्टर कीजिए एंड बाय कीजिए।